नमस्कार दोस्तों, welcome to Sarkar study waves education. तो चलिए आज के इस वीडियो में हम पढ़ने वाले, यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा, हम पढ़ेंगे कंप्लीट DTP के बारे में। ठीक है, DTP के अंतर्गत आप देख सकते हैं, सबसे पहली बात करें हम DTP होता क्या है। DTP का मतलब होता है, देखिए यहाँ देख सकते हैं desktop publishing. इसका मतलब क्या होता है, देखिए अलग अलग हम देखते हैं। यहाँ पे डेस्क जो है, यहाँ पे इसको हम डेस्क को क्या बोल सकते हैं, टेबल बोल सकते हैं। ठीक है, डेस्क को क्या बोल सकते हैं, टेबल। और टॉप का मतलब होता है उसके ऊपर, और पब्लिशिंग का मतलब होता है प्रकाशन, यानी कि टेबल के ऊपर प्रकाशन। अब टेबल के ऊपर प्रकाशन कैसे हो जाएगा, टेबल के ऊपर कुछ ना कुछ तो रखना पड़ेगा, तो इसलिए यहाँ पे हमको रखना पड़ता है कुछ डिवाइसेस, जैसे कि हम रख सकते हैं यहाँ पे पीसी यानी पर्सनल कंप्यूटर, उसके बाद हम रख सकते हैं स्कैनर, उसके बाद हम रख सकते हैं प्रिंटर। यानी कि ये जो है कंप्लीट ये सारी चीज़ें कहाँ रखी जा सकती है, टेबल के ऊपर, यानी डेस्क के ऊपर एक इन चीज़ों को रखेंगे हम, उसके बाद हम प्रकाशन करेंगे। अब पीसी से क्या कर सकते हैं, पीसी मतलब कंप्यूटर। अब कंप्यूटर में कोई ना कोई चीज़ डिज़ाइन करना पड़ेगा ना, तभी तो क्या होगा, आ, उसको हम जो है प्रकाशित कर सकते हैं। तो डिज़ाइन करने के लिए हमको जो है कुछ Software की ज़रूरत पड़ती है। तो Software हम यहाँ देख लेते हैं कौन कौन से। एक तो पेज मेकर हम पढ़ेंगे यहाँ पे, पेज मेकर जो कि फोटो मतलब पे जो पेज है या फिर कोई डिज़ाइन उसको बनाने का काम करता है। और दूसरा पढ़ेंगे हम फोटोशॉप। फोटोशॉप जो होता है इमेज को एडिट करने का काम करता है, इमेज को छोटा बड़ा या न्यू इमेज बनाने का काम करता है। तो ये दोनों चीज़ कंप्लीट मिलाकर किसके अंतर्गत आती है, DTP के अंतर्गत आती है। अब जैसे हमको कोई डिज़ाइन बनाना था, हम पेज मेकर का सहायता मतलब पेज मेकर की सहायता से जो है डिज़ाइन बना लेंगे, और जब भी फोटो की ज़रूरत पड़ेगी तो हम जो है फोटोशॉप की सहायता से उसको फोटो को यहाँ पे ले आएंगे। अब फोटो अलग-अलग तरीके से लाई जा सकती है, तो वो भी हम यहाँ पे देखने वाले हैं। तो चलिए यहाँ पे हम जो है कंप्लीट सबसे पहले जो है बेसिक DTP के बारे में जान लेते हैं, उसके बाद जो है हम पेज मेकर को कंप्लीट रूप से यहाँ पर पढ़ेंगे। तो सबसे पहले देखिए desktop publishing मैंने बताया। desktop publishing यानी कि एक टेबल के ऊपर रखी गई सामग्री के माध्यम से क्या करना, प्रकाशन या पब्लिशिंग का कार्य करना। जैसे कि कोई मैगजीन बनाना है तो सबसे पहले उसको डिज़ाइन करना पड़ेगा, सबसे पहले तो उसका रफ मैटर टाइप करना पड़ेगा, उसके बाद उसको सेटअप करना पड़ेगा, डिज़ाइन करना पड़ेगा। डिज़ाइन करने के लिए आपको आ, कुछ अलग-अलग प्रकार के सिंबल या फिर जो है इमेजेस की ज़रूरत पड़ेगी, तो हमको जो है फोटोशॉप की सहायता से उसको ला सकते हैं। तो ये सारी चीज़ जो है इसके अंतर्गत की जाती है, पब्लिशिंग के अंतर्गत। तो यहाँ आप देख सकते हैं, एक तो हो गया पीसी, पीसी लैपटॉप भी हो सकता है और डेस्कटॉप भी हो सकता है, ये दोनों चीज़ हम देख सकते हैं। दूसरी चीज़ हम देख सकते हैं स्कैनर। स्कैनर की ज़रूरत हमको क्यों पड़ती है, जब भी आपको फ़ोटो की ज़रूरत पड़े तो एक हार्ड कॉपी जो है आपके पास में फ़ोटो है, तो उसको हम क्या करेंगे, इस स्कैनर के माध्यम से स्कैन करके इस जो कंप्यूटर है इसमें सॉफ्ट कॉपी में उसको कन्वर्ट करेंगे। तो सिंपल सी बात आप समझ सकते हैं, हार्ड कॉपी को सॉफ्ट कॉपी में कन्वर्ट करने का काम कौन कर रहा है, स्कैनर कर रहा है। अब आप देखिए जब हमको प्रूफ निकालना है, मतलब हमने डिज़ाइन कर लिया कंप्लीट और हमको प्रूफ निकालना है चेक करने के लिए या फिर मास्टर कॉपी निकालना है, तो हमको एक नॉर्मल जो है लेज़र प्रिंटर या फिर जो इसी प्रकार के प्रिंटर की आवश्यकता होगी। तो ये तीनों चीज़ें हमारी कहाँ पे आ जाती है, तीनों चीज़ें जाती हैं हमारी इस डेस्क पे, ठीक है। डेस्क के ऊपर रखेंगे तो एक डेस्क के ऊपर रखी गई सामग्री के माध्यम से क्या करना, प्रकाशन का कार्य करना ही क्या कहलाता है, desktop publishing, यानी कि इसको हम dtp बोलेंगे शॉर्ट फॉर्म में, ठीक है। अब dtp के अंतर्गत हमने देखे, देखिए पेज मेकर हमने देखे हैं, फोटोशॉप देखे हैं, तो यहाँ हम और अदर Software भी देख लेते हैं dtp के अंतर्गत, जैसे कि एडोब इन डिज़ाइन आता है, एडोब फ्रेम मेकर आता है, एडोब पेज मेकर आता है, क्वार्क एक्सप्रेस आता है। ये आपको देखने को मिलेगा न्यूज़पेपर में, ठीक है। न्यूज़पेपर में जो पेपर जो होता है उसकी पेज की डिजाइनिंग किसमें की जाती है, क्वार्क एक्सप्रेस में की जाती है। कोरल वेंचुरा होता है, पेज स्ट्रीम होता है, सेरिफ पेज प्लस होता है, ए सी डी सी आप देख सकते हैं यहाँ पे जो कैनवास होता है, ये सारे जो प्रोग्राम है किसके अंतर्गत आते हैं, dtp के अंतर्गत आते हैं। तो इसमें हम अभी पढ़ेंगे क्या, पेज मेकर के बारे में। चलिए आगे देखते हैं। यहाँ पे जब आपसे पूछा जाए कि dtp की स्टेप्स क्या होती है, मतलब किस प्रकार dtp का काम किया जाता है, तो सबसे पहले आपके दिमाग में कोई चीज़ डिज़ाइन करने को आई तो आप क्या करेंगे, आप तो एक हो गए नॉर्मल कस्टमर मान लीजिए, तो आप क्या करोगे, एक रफ मैटर तैयार करोगे। जब आप रफ मैटर तैयार हो जाएगा तो उस मैटर को आप तैयार करने के बाद कहाँ जाओगे, एक शॉप में जाओगे, शॉप में चले जाओगे जहाँ पर डिज़ाइनिंग होती है, उस शॉप वाले के पास जाओगे और आप क्या करोगे, भाई इसको जो है आप दे दोगे कि डिज़ाइन बनाना है। तो शॉप वाला क्या करेगा, मैटर को क्या करेगा, मैटर को वो जो है टाइप करेगा। टाइप करने का मतलब होता है कहीं ना कहीं तो टाइप करेगा, या तो वो नोटपैड में टाइप कर सकता है, या तो वो वर्डपैड में टाइप कर सकता है, वो एम एस वर्ड में टाइप कर सकता है। किसी भी टेक्स्ट एडिटर में वो मैटर को टाइप करेगा। उसके बाद उसको वो ले जाएगा कहाँ पे, पेज सेटिंग, पेज लेआउट, ये सारी चीज़ करेगा। किसमें वो ये करेगा, पेज मेकर में। पेज मेकर में वो कर लेगा। उसके बाद क्रिएटिंग अ इमेज, मतलब जब भी डिज़ाइन, अब देखिए इमेज की ज़रूरत क्यों पड़ती है, जब भी आप कोई बुक बनाते हो या फिर कोई मैगजीन बनाते हो, कुछ भी डिज़ाइन बनाओ, जब तक कि वहाँ इमेज ना हो, कोई फोटो ना हो, तो आपकी जो डिज़ाइन है वो अधूरी लगेगी, यानी कि समझने वाला या जो पढ़ने वाला है उसको अच्छे से नहीं पढ़ेगा, उसको बोर करेगी वो इमेज, जो भी बुक रहेगी। तो इसलिए उसमें इमेजेस का होना काफ़ी ज़रूरी होता है। जब इमेज की बात करें तो इमेज दो तरीके से लाई जा सकती है, एक तो आपके कंप्यूटर में रखी गई हो और एक तो आपके स्कैन, स्कैन करके ला सकते हैं, ठीक है। कंप्यूटर में कैसे आ सकती है, कंप्यूटर में इंटरनेट के माध्यम से आ सकती है, ठीक है। तो यह जो ड्राइव में स्टोर है इंटरनेट, तो इसके थ्रू ला सकते हैं और दूसरे स्कैनर के थ्रू। जब आप दोनों के थ्रू ला सकते हैं तो उसके बीच में यहाँ पे आ जाता है एक Software जिसको हम बोलते हैं फोटोशॉप। तो दोनों तरीके से आप लाओगे और इसमें जो है एडिट करोगे, साइज मेंटेन करोगे और यहाँ लाकर उसको इंसर्ट कर दोगे। तो ये चीज़ हो गई हमारी। उसके बाद आप कंप्लीट डिज़ाइन हो जाएगी तो आप जो है प्रूफ को प्रिंट करोगे नॉर्मल रिजल्ट प्रिंटर के माध्यम से। जब प्रूफ जो है आप कस्टमर, आप कस्टमर हो ना, दुकानदार आपको क्या देगा, प्रूफ देगा और प्रूफ को आप चेक करोगे और चेक करने के बाद उसको दुकानदार क्या करेगा, फाइनल Printing कर देगा। फाइनल Printing में यहाँ पे होती है मास्टर कॉपी।
मास्टर कॉपी को जो है एक प्लेट तैयार की जाती है। प्लेट मतलब एक एल्यूमिनियम की या फिर जो बटर पेपर होता है प्लास्टिक का, उसके थ्रू जो है मास्टर पेज यहाँ तैयार कर लिया जाता है। और फिर अलग अलग प्रकार की जो Printing प्रेस होती है, जैसे लेटर प्रेस Printing होती है, Offset Printing होती है, इनके माध्यम से जो है मल्टीपल कॉपी, हज़ार कॉपी, दो हज़ार कॉपी या दस हज़ार कॉपी ऐसे निकाल ली जाती है। यानी कि लेज़र प्रिंटर से आपको सिर्फ क्या निकालना है, मास्टर कॉपी निकालना है। तो ये आपको स्टेप समझ में आई वर्किंग जो DTP की होती है। यानी कि सबसे पहले आप रफ मैटर तैयार करोगे, दुकानदार को दोगे तो वो जो है उसको टाइप करेगा किसी भी टेक्स्ट एडिटर में, फिर पेज मेकर के माध्यम से उसको सेटअप करेगा, इमेजेस तैयार करेगा और उसको इंसर्ट करेगा, प्रूफ देगा, आप चेक करोगे और उसके बाद वो फाइनल Printing करेगा। फिर जो है अलग से जो Printing होती है उसके माध्यम से क्या की जाएगी, मल्टीपल कॉपी वहाँ पे की जाती है। अब प्रिंटर के माध्यम से आप मल्टीपल कॉपी करते हो तो इसका मतलब क्या है, आपका प्रिंटर ख़राब हो जाएगा। और प्रिंटर जो है नॉर्मली जैसे फोटोकॉपी मशीन की बात करें तो फोटोकॉपी मशीन तो अलग बात हो गई, ठीक है, वो Printing मशीन होगी, डिजिटल Printing के अंतर्गत आ गई। पर प्रिंटर से आप जो है सिर्फ एक मास्टर कॉपी यहाँ पे निकालोगे। चलिए आगे देखते हैं। जब आप ये DTP इतना जान गए हैं तो DTP का उपयोग भी देख लीजिए। DTP आज की डेट में हर जगह उपयोगी है, पर हम बेसिक तौर पर यहाँ देख लेते हैं। जैसे हम देखें एडवर्टाइजमेंट में अगर देखें तो DTP हमको उपयोगी है, ठीक है। उसके बाद विजिटिंग कार्ड में भी हमको DTP मतलब DTP के माध्यम से ही विजिटिंग कार्ड बनता है। आइडेंटिफिकेशन कार्ड जैसे आईडी कार्ड हो गए हो गए कहीं के भी आईडी कार्ड हो गए कहीं भी, तो हम जो है आईडी कार्ड का भी जो डिज़ाइन है वो किसके माध्यम से करते हैं, DTP के। न्यूज़पेपर की Printing जो होती है वो DTP के माध्यम से होती है। बैलेंस शीट वगैरह, बैलेंस शीट मतलब जैसे लास्ट वर्ष के अंत में आप बैलेंस शीट बनाते कोई व्यापार की, तो वो भी DTP के माध्यम से होती है। इसके बाद बुक्स अगर तैयार कर रहे हैं तो उसमें भी DTP का सहयोग है। तो ये सारे क्षेत्र में DTP काफ़ी महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। तो यहाँ देख भी सकते हैं, जैसे एडवर्टाइजमेंट की बात करें तो इसमें आर्ट वर्क होता है, हेडिंग होती है, बॉडी होती है, कॉन्टैक्ट होता है। तो आप यहाँ देख सकते हैं, देखिए ये देखिए आर्टिस्टिक टाइप पे हमने लिख दिए, हेडिंग लिख दिए, ठीक है। इसके अलावा बॉडी हमने इस प्रकार लिख दिए, कुछ लोगो तैयार कर लिए और कॉन्टैक्ट इस प्रकार से लिख दिए। तो इस सारे कंटेंट का जो कलेक्शन है वो कहलाता है एडवर्टाइजमेंट। और ये किसकी सहायता से होता है, ये DTP की सहायता से होता है। अब यहाँ देखिए विजिटिंग कार्ड की अगर बात करते हैं, विजिटिंग कार्ड में क्या क्या चीज़ें हो सकती है। नेम पर्सन मतलब पर्सन का नाम हो सकता है, ये देखिए पर्सन का नाम, कंपनी का नाम, उसकी टाइटल, जॉब पोजीशन हो सकती है, ऑर्गेनाइजेशन का नाम यानी कंपनी का नाम हो सकता है, कंपनी का एड्रेस हो सकता है, और लिस्ट ऑफ सर्विसेज यानी कि कंपनी क्या क्या सेवाएं दे रही है, ये सारी चीज़ें होती है विजिटिंग कार्ड में। और ये सारे काम हम किसके माध्यम से करेंगे, DTP के माध्यम से करेंगे। फिर बात करते हैं किसकी, हम बात करते हैं आइडेंटिटी कार्ड की। आइडेंटिटी कार्ड में आप देख सकते हैं पैन कार्ड भी आ सकता है या फिर वोटर आईडी कार्ड भी आ सकता है। सारे काम किसके माध्यम से किए जाएंगे, ये DTP के माध्यम से किए जाएंगे। अब बुक्स की बात करें तो बुक्स में हम देख सकते हैं, देखिए जैसे फ्रंट पेज की फ्रंट पेज की डिज़ाइनिंग है, अंदर के जो भी चैप्टर्स वाइज ये सारी चीज़ों की डिज़ाइनिंग जो होती है वो किसके माध्यम से की जाती है, बुक जो है ये जो है DTP के माध्यम से की जाती है। अब बुक में हम देख सकते हैं जैसे फ्रंट मैटर है यहाँ देख सकते हैं, बॉडी ऑफ बुक अंदर देख सकते हैं, एंड ऑफ बुक कंपोनेंट ये देख सकते हैं। उसके बाद बाइंडिंग हम करते हैं लास्ट में। तो इस प्रकार कंप्लीट जो प्रोसेस होती है वो बुक्स यहाँ पे बनती है। और ये काम जो होता है किसके माध्यम से किया जाएगा, DTP यानी desktop publishing के माध्यम से।
अब देखिए न्यूज़पेपर की Printing की अगर बात करें, जैसे यहाँ पे मैंने बताया था सारी चीज़ डिज़ाइनिंग क्वार्क एक्सप्रेस से कर ली जाएगी, उसके बाद प्रिंट की जाएगी मास्टर कॉपी और उसकी प्लेट तैयार करके यहाँ इसमें मशीन में तैयार मशीन में फिट कर ली जाती है। और जो कागज़ का रोल है, रोलर जो होता है ये कागज़ को अपने अंदर लेता है और उस प्लेट से टकराकर जो है ये स्याही वहाँ गिरती है और ये प्रिंट हो जाता है न्यूज़पेपर। तो ये जो होते हैं Printing न्यूज़पेपर की DTP के माध्यम से। बैलेंस शीट, हम कोई व्यापार की बैलेंस शीट मेंटेन कर रहे हैं तो ये भी DTP के माध्यम से की जा सकती है। तो ये सारे काम जो है DTP के माध्यम से किए जा सकते हैं। चलिए आगे देखते हैं, बात करते हैं Printing की। तो Printing क्या होती है? देखिए जब हम यहाँ पे कंप्यूटर में कुछ चीज़ें डिज़ाइन कर रहे हैं, यानी कि वो क्या है, वो है सॉफ्ट कॉपी, ठीक है, सॉफ्ट कॉपी है। और सॉफ्ट कॉपी को हम क्या करते हैं, प्रिंट करते हैं। प्रिंट करने का माध्यम मतलब होता है किसी डिवाइस या प्रिंटर के माध्यम से क्या करना, या कोई Printing मशीन के माध्यम से जो भी सॉफ्ट कॉपी दिख रहा है उसको हार्ड कॉपी में बदलना। मतलब क्या है, हार्ड जो सॉफ्ट कॉपी है उसको कागज़ पर प्रिंट करना, कागज़ पर छापना स्याही के माध्यम से, उसको क्या बोलेंगे हम, Printing बोलेंगे। Printing समझ गए आप, मतलब सॉफ्ट कॉपी को हार्ड कॉपी में बदलना क्या कहलाता है, Printing. पर किसकी सहायता से, किसी Printing डिवाइस और उसमें लगे जो भी स्याही है और कागज़, उसके माध्यम से हार्ड कॉपी में बदला जाएगा। तो हम सिंपल बोल सकते हैं सॉफ्ट कॉपी को हार्ड कॉपी में बदलना, ठीक है, कागज़ पर उसको प्रिंट करना क्या कहलाता है, Printing कहलाता है। चलिए आगे देखते हैं Types of Printing. तो Printing के प्रकार आप देख सकते हैं, लेटर प्रेस Printing हो सकती है, स्क्रीन Printing हो सकती है, Offset Printing, flexography, इलेक्ट्रोस्टैटिक। तो इनमें से ज़्यादातर तो जो उपयोग में नहीं आती, पर हम जो है एक बार सरसरी नज़र से इनको देख लेते हैं, ठीक है। तो Printing आप देख सकते हैं इस प्रकार रोलर रहते हैं, यहाँ पे मास्टर पेज फंसा होता है और यहीं से कागज़ जो रोल होते हैं या फिर जो सीट होती है वो यहाँ से जाती है और प्रिंट होकर जो प्लेट है उससे टकरा कर और बाहर आउटपुट में ये निकल जाती है। तो लेटर प्रेस Printing आप इस प्रकार देख सकते हैं, टाइपोग्राफी बोल सकते हैं इसको, ठीक है। लकड़ी के या धातु के जो है अक्षर यहाँ पे बने होते थे और इसमें जो है कहीं भी हमको छापना होता था तो इसको जो है पलटा कर रख दिया जाता था, तो ये जो है कागज़ पर छप जाते थे, जहाँ भी छापना हमको उभरे हुए अक्षरों से ये छपाई हो जाती थी। और स्क्रीन Printing में क्या होता है, आप देखे होंगे जैसे आप चावल की बोरी या शक्कर की बोरी आप देखते होंगे तो उसमें छपे होते हैं, या फिर कोई भी झंडा वगैरह कुछ भी चीज़ हम यहाँ पे देखें, झंडे बैनर वगैरह, तो उसमें छपाई किसके माध्यम से की जाएगी, ये की जाएगी प्रिंट स्क्रीन Printing. 19वीं शताब्दी में प्रथम प्रथम विश्व युद्ध में इसका शुरुआत देखने को मिलता है। तो जब भी हमको छापना होता है तो इस प्रकार इसको फ्रेम को रख लेते हैं और उसके ऊपर जो है स्याही को पोत देते हैं, तो नीचे जो ये डिज़ाइन बनी होती है ये नीचे छप जाती हैं, ठीक है। फ्लेक्सोग्राफी Printing की बात करें तो यहाँ पे जो है देखो न्यू टेक्निक है, मतलब यहाँ पे प्लेट का उपयोग किया जाएगा, मास्टर प्लेट यहाँ पे बनाए और यहाँ पे रोलर में ये कसी जाएगी और ये कागज़ जो है जाता जाएगा और रोलर से टकराएगा कौन सी मास्टर पेज के, और छप कर वापस आते जाएगा। तो ये होती है फ्लेक्सोग्राफी Printing, ठीक है।
और बात करें इलेक्ट्रोस्टैटिक Printing की, तो ये जो होता है इसमें प्लेट स्याही नहीं होती, यानी इसमें जो होता है पाउडर और इंक का प्रयोग किया जाता है। मतलब जैसे जो सूखा पाउडर होता है, टोनर जिसे हम बोलते हैं, तो बुक्स Printing, इन सभी चीज़ों में इसका उपयोग किया जाता है। अब डिजिटल Printing, आज के समय की जो Printing है वो डिजिटल Printing है, यानी कि सीधे लैपटॉप से हम जो है Printing मशीन में प्रिंट दे देते हैं, तो जो भी होता है उसमें, इसमें प्लेट का उपयोग नहीं किया जाता, ये आप ध्यान में रखना, यानी मास्टर कॉपी का उपयोग इसमें नहीं किया जाएगा, ठीक है। इसके बाद Offset Printing, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। लिथोग्राफी इसको बोला जाता है, काफ़ी मतलब जो पोस्टर है, बुक्स है, अधिक संख्या में छापने के लिए इसका उपयोग किया जाता है। जैसे मैंने शुरू में एग्जांपल दिखाया था, तो इस सीट वाले में भी होती है सिंगल सीट, और ये लो रोलर जो होते हैं, मतलब कागज़ का रोल जो होता है, उसके माध्यम से भी यहाँ पर Printing की जाती है। तो चलिए यहाँ पर हम जो है Offset Printing देख लेते हैं। तो Offset Printing के कुछ प्रकार है, जैसे कि सीट फेड Offset Printing है, वेब Offset Printing है और क्विक सेट Offset Printing है। जैसे देखिए क्यूआर कोड, लोगो वगैरह इससे प्रिंट किए जाएंगे। इससे जो है ये जो होता है कंप्लीट रोलर यहाँ पे होता है कागज़ का, उसके माध्यम से प्रिंट किया जाएगा। और ये जो होता है सिंगल सिंगल सीट यहाँ पे रखी जाती है। तो नॉर्मली आप ध्यान में रखिए तीन प्रकार की Offset Printing होती है। ये Offset Printing का जो है आपका वर्किंग सिस्टम है। कैसे, सबसे पहले यहाँ पे जब आप कागज़ लगाओगे तो इसको बोलेंगे फीडिंग सिस्टम, ठीक है। अब ये कागज़ उठ उठ कर एक एक करके आगे जाएगा, तो ये जो होता है कंप्लीट यहाँ पे ये Printing सिस्टम है। अब Printing सिस्टम चार कलर में भी हो सकता है और तीन कलर में भी। तो आपको पता है चार कलर मतलब सी एम वाई के होता है, सियान मेजेंटा येलो ब्लैक, और तीन कलर का मतलब होता है R G B, red green blue. तो यहाँ देखिए हमने चार कलर वाला देखें तो देखिए ये देखिए सियान मेजेंटा येलो ब्लैक, चार कलर नीचे जो है एक एक करके नीचे गिर रहा है Printing सिस्टम में। तो ये छपाई हो रही है और रोलर जो है आगे खिसकाते जा रहा है और नीचे वाले रोलर में जो है आपकी मास्टर प्लेट देखने को मिल रही है चार कलर की, ठीक है। और ये जो है आप देख सकते हैं डैम्पनिंग सिस्टम, मतलब ये जो है फाइनल टच देता है प्रिंट को, और आखिरी में डिलीवरी सिस्टम होता है जो कि उसको इकट्ठा करके रख सकता है, ठीक है। तो यहाँ तीन प्रकार के सिलेंडर भी यूज़ किए जाते हैं, प्लेट सिलेंडर, ब्लैंकेट सिलेंडर और इंप्रेशन सिलेंडर, ठीक है। तो ये कंप्लीट मिलाकर यहाँ पे आप देख सकते हैं Offset Printing की प्रोसेस हमको देखने को मिली हुई है, ठीक है। Offset Printing आप देख सकते हैं यहाँ पे। उसके बाद लेज़र प्रिंटर आप देखे होंगे, देखिए जो भी आप कहीं दुकान में जाते हैं एमपी ऑनलाइन में तो आपको इस प्रकार का प्रिंटर देखने को मिलता है। हो सकता है आपके पास पर्सनल यूज़ के लिए भी होगा। तो ये देखिए लेज़र प्रिंटर लेज़र के माध्यम से, यानी कि इसमें इंक का प्रयोग नहीं किया जाता, इसमें पाउडर का उपयोग किया जाता है। पाउडर मतलब टोनर का उपयोग, ठीक है, जो कि लेज़र पड़ने पे पिघल जाता है और उसी जगह छपता है जहाँ पे हमने इंस्ट्रक्शन दिया है। तो यहाँ से एक एक कागज़ यहाँ अंदर प्रिंट होता है, प्रिंट होकर यहाँ हमको डिलीवरी सिस्टम में वापस निकल कर आ जाता है। उसके बाद फीचर्स देख लेते हैं। लेज़र प्रिंटर काफ़ी फास्ट होता है, रेजोल्यूशन काफ़ी अच्छा होता है, कलर Printing भी इसमें की जा सकती है। जैसे कलर प्रिंटर लेते तो प्रिंटर में अपनी खुद की लैंग्वेज होती है, तभी वो यहाँ पे जो होता है, और खुद की मेमोरी भी होती है। पेपर में Printing की जा सकती है और सिंपलेक्स और डुप्लेक्स यानी कि सिंगल साइड भी की जा सकती है और डबल साइडेड भी की जा सकती है। उसके बाद टाइप्स देख लेते हैं, जैसे हमारे पर्सनल यूज़ या नॉर्मल जो हम छोटे मोटे काम के लिए यूज़ करते हैं उसे पर्सनल लेज़र प्रिंटर बोलते हैं। बड़े ऑफिस में उपयोग करते हैं, वर्क ग्रुप में उपयोग करते हैं, जैसे बहुत सारे कंप्यूटर है और सभी कंप्यूटर के द्वारा यहाँ पे इंस्ट्रक्शन दिया जाता है तो उसे, और प्रोडक्शन जहाँ पे कोई चीज़ बन रही है न्यूज़पेपर या फिर कोई भी चीज़ जो वहाँ पे यूज़ किया जाएगा प्रोडक्शन प्रिंटर। और कुछ होते हैं कलर प्रिंटर। तो ये कुछ प्रकार होते हैं बेसिक, ये हमने देखे किसके, लेज़र प्रिंटर के प्रकार, और बहुत सारी चीज़ें हमने यहाँ पे देखें।